जा दोस्तों वीवो का वी 15 प्रो जो आज ही इंडिया में लॉंच हुआ है और इस वीडियो में हम करने वाले हैं उसका क्विक अन्बॉक्सिंग और पर नज़र डालेंगे ऐसे कुछ फीचर्स पे जो बनाती है इस फोन को दूसरों से अलग तो चली दोस्तों पता लगाते हैं वो क्या है शुरू करते हम टेक की बाद काई टेक याने जीटी हिंदी के साथ तो शरवात करते हैं दोस्तों हम क्विक अन्बॉक्सिंग से और बॉक्स खोलते ही आपको सबसे पहले मिलता है वीवो का वी 15 प्रो यस दिवाइस को साहिन में रखे थे बारे में आगे जांकि बाद करेंगे यह के साथ आपको मिलता है दोस्तो एक बंपर केस केस आपको फोन के साथ ही मिल जाता है और इसमें आपको ओवराल प्रोटेक्शन मिल जाएगा अगर आपको फोन उल्टा भी गिरे तभी यह case प्रोटेक्ट कर सकता है इसी के साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पर मिलता है एक 9V का वाल चार्जर जो की dual engine charging technology के साथ आता है उसके साथ है एक micro USB केबल और एक standard earphone जो की in-ear है और उसके साथ साथ दोस्तों थोड़े बाद पेपर वर्क और एक SIM ejector tool तो यह सारे तो होगे दोस्तों inbox content अब बात करते हम ऐसे कुछ features के बारे में जो Vivo V15 Pro को थोड़ा अलग बनाती है तो सबसे पहला feature दोस्तों यहाँ पर है तीन camera का setup और जो primary camera है दोस्तों वो है 12 megapixel का लेकिन pixel binning technology के जरिया आप यहाँ पर 48 megapixel तक की photos ले सकते हैं इसके साथ दोस्तों जो second camera है वो है 8 megapixel का और यह 120 degree तक wide angle photos ले सकता है और जो final camera है इनके rear camera setup में वो है 5 megapixel का जो की of course bookey photos है उसको compliment करता है कि भाई कितना depth है वो आपको यह camera बता देगा और इस camera में दोस्तों आपको AI technology भी मिलती है जो की scene detection के साथ आता है और even जब आप filters यूज करते है तब यह filters भी आपको बता देगा कि किस scene पर आपको कैसे filters यूज करने चाहिए अब second feature दोस्तों viewer v15 pro का है 48 megapixel ready camera जिया वो जो primary camera आपको इस phone में मिलता है वो 12 megapixel का तो है बट quad pixel technology के जरीए आप यहापे 48 megapixel तकी photos ले सकते हैं यह option दोस्तों आपको camera settings के अंदर मिल जाएगा जैसी आप 48 megapixel में photo लेंगे तो आप देख पाएंगे कि photo की जो final resolution है वो 8000 x 6000 है जो कि combined अगर आप करें तो 48 megapixel निकल के आता है अब अगला feature में दोस्ते है आप एक camera से related है और वो है wide angle camera जी हाँ इस phone में दोस्तों आपको wide angle camera मिल जाता है जिससे आप normal photos नहीं बलकि 120 degree की जो field of view वाली photos होते हैं वो ले सकते हैं और आप जाधा चीज़ों को अपनी frame में अटा पाएंगे जैसे कि आप कुछ examples में भी करेंगे तो प्लीज उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं मिस नहीं करना चाहते है तो subscribe के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अब अगला feature दोस्तों है इस phone का है selfie pop-up camera जी हां वो next style camera आपको vivo v15 pro में मिलता है और जभी आप selfies लेंगे ये camera अंदर से slide up हो जाएगा motorize दोस्तों यहां पर technology है और even face unlock में भी दोस्तों यह camera काम करता है अब face unlock जिसमें दोस्तों camera pop-up होता है आपका face unlock भी हो जाता है वो 0.48 seconds के अंदर-अंदर हो जाता है और फिर इस 32 megapixel के camera से आप बहुत सारे photos, portraits, even studio lighting effect वाले भी photos ले पाएंगे अब अगला feature दोस्तों Vivo V15 Pro का है उसका display जियां इस फोन पर आपको 19.5-9 का full view immersive display मिल जाता है और कोई भी notch नहीं है जी हाँ और एक अलगी experience आता है जब आप videos देखते हो और games कहलते हो अब इसके बार दोस्तों आपको Vivo V15 Pro में मिल जाता है in-display fingerprint sensor और यह जो fingerprint sensor इसकी technology दोस्तों पिछले वाले devices से थोड़ी जाधा bumped up है अब यहाँ पे आपको बहतर fingerprint recognition और जो speed है वो भी improved है और वैसे इसके बारे में हम अपने full-on review में बात करेंगे कि भाई यह speed कितनी साथ है क्या जाता है तो उस video को please miss बिलकुल यूनत करिएगा अब next feature है Vivo V15 Pro का इसका processor जियां यह इंडिया का पहला phone है जो कि snapdragon 675 के साथ आता है और यहाँ पे दोस्तों आपको 11 nanometer के architecture मिल जाती है और GPU भी यहाँ पे Adreno 612 use हुआ है अब यह जो octa core processor है दोस्तों वो आता है cryo 460 के साथ और इसमें 2.0 GHz के core है और बाकी के जो 6 है वो 1.7 GHz के है तो of course दोस्तों यह snapdragon 660 से बेटर है अगर आप gaming, graphics और AI इन सारी चीजों में देखें तो हर एक चीज में आपको थोड़ा सा bump up मिल जाएगा and finally last feature but I am sure यह आप सभी के दिल के करीब होगा जो की है 2 plus 1 SIM plus memory card का slot अब यहाँ पे दोस्तों आपको 2 slots मिल जाते हैं एक है dedicated SIM card slot जिसमें आप SIM 1 और SIM 2 एकदम डाल सकते हैं और उसी के साथ साथ आपको यहाँ पे एक different slot भी मिलता है जो सिर्फ memory card के लिए बना है तो अगर आप इस phone में internal memory expand करना चाहते है या फिर अगर आप अपने दोनों SIM एक साथ यहाँ लगाना चाहेंगे तो कोई भी रोग टोग नहीं है तो कैसे लगे दोस्तों आपको Vivo V15 Pro के features प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताए वैसे इस phone का gaming review GT Gaming में आएगा और इस channel पे दोस्तों हम इस दे में गुट्पाइ